नमस्कार, Haribhoomi TV के इस खास प्रोग्राम में एक बार फिर आपका स्वागत है। आज हम करेंगे जननायक जनता पार्टी की बात। शॉर्ट वर्ड में जजपा कही जाने वाली जननायक जनता पार्टी को जोर का झटका जोर से लगा है। कल शाम को पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष Nishan Singh ने इस्तीफे का ऐलान कर दिया। हालांकि उन्होंने यह कहा कि उन्होंने यह इस्तीफा मौखिक रूप से दिया है, विधिवत लिखित रूप से दो या तीन दिन में वो पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अजय चौटाला से मिलकर के अपना त्यागपत्र दे देंगे। ऐसी चर्चाएं हैं, हमारे सूत्र बता रहे हैं कि Nishan Singh कांग्रेस के संपर्क में हैं। कुछ सूत्र यह भी कहते हैं कि वो भाजपा के भी संपर्क में हैं। भाजपा के एक पूर्व प्रदेश अध्यक्ष लगातार लॉबिंग कर रहे हैं कि Nishan Singh को पार्टी में शामिल किया जाए। अभी यह तय नहीं है कि वो कांग्रेस में जाएंगे या भाजपा में जाएंगे। इतना तय है कि Nishan Singh के जाने से जजपा को जोर का झटका लगा है। पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष थे, हर पार्टी के कार्यक्रम में वो सक्रिय भूमिका निभाते थे। अचानक उनके त्यागपत्र देने से जजपा नेता नेता सदमा में हैं। वो ना तो कुछ कह रहे हैं और ना ही कुछ बोल रहे हैं। उन्हें यह भी समझ में नहीं आ रहा कि अचानक ऐसा क्या हुआ। लेकिन पार्टी के अंदर खाने के सूत्र बताते हैं कि इसका बड़ा कारण देवेंद्र बबली हैं। देवेंद्र बबली प्रदेश सरकार में मंत्री रहे, जजपा की टिकट से विधायक बने थे, पूर्व मुख्यमंत्री मनोहर लाल के खासम खास माने जाते थे। अब ऐसा माना जा रहा है कि देवेंद्र बबली भाजपा के उम्मीदवार हो सकते हैं। अगर बबली भाजपा के उम्मीदवार होते हैं तो Nishan Singh ऐसी हालत में नहीं है कि उनके सामने उनका वजूद बचा रह सकता है या उनके सामने वो ताल ठोक सकते हैं, क्योंकि जजपा का बीते कई दिनों से लगातार हर जगह विरोध हो रहा है। यहां तक कि कई गांवों में पूर्व उप मुख्यमंत्री दुष्यंत चौटाला को प्रवेश तक नहीं करने दिया। किसान नेता लगातार विरोध का बिगुल फूके हुए हैं। ऐसी हालत में Nishan Singh ने पार्टी को अलविदा करना ही बेहतर समझा। Nishan Singh कहां जा रहे हैं, उनके जाने की पूरी कहानी क्या है, इस पर चर्चा के लिए हमारे साथ हैं फतेहाबाद से वरिष्ठ रिपोर्टर सुरेंद्र असीजा व चंडीगढ़ से वरिष्ठ पत्रकार योगेंद्र शर्मा। असीजा जी, आपसे पूछना चाह रहा हूं, जो यह घटनाक्रम हो रहा है Nishan Singh वाला, इसके पीछे मूल में है क्या? उन्होंने कहा कि मैंने मौखिक रूप से इस्तीफा दे दिया है। मौखिक इस्तीफा देना और लिखित इस्तीफा देने में क्या अंतर है?
दरअसल प्रदेश अध्यक्ष Nishan Singh की पार्टी की नीतियों को उनको रास नहीं आ रही थी।
जी।
पिछले कई दिनों से इस बात की चर्चा थी कि यह पार्टी को छोड़ सकते हैं।
जी।
अभी कल इन्होंने कहा कि मैं अभी लिखित रूप से नहीं दे रहा, मौखिक रूप से दे रहा हूँ।
जी।
पा, पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अजय सिंह को लिखित रूप से इस्तीफा देंगे, उसके बाद अपने पत्ते खोलेंगे।
जी।
जी।
साथ ही उन्होंने यह कहा कि अपने समर्थकों को बुलाकर वह राय करेंगे कि किस पार्टी की ओर अपना नया पार्टी शामिल किया जाए।
जी।
कहा जा रहा है कि इनका रुख कांग्रेस की ओर ज्यादा है।
जी।
फिलहाल इन्होंने अपने पत्ते नहीं खोले हैं। ये कह रहे हैं कि उनकी भावनाओं को ठेस पहुंची है, ये एक शब्द जोर देकर कह रहे हैं।
जी जी जी।
इससे कोई कयास लगा सकता है कि किस तरह की भावनाओं को ठेस पहुंचाई गई है।
जी।
यह इनके अपने लेवल की बात है, खुलकर अभी कोई बात सामने नहीं कह रहे। ये भी कह रहे हैं अभी उनका ये इस्तीफा आधा अधूरा है, ये शब्द उन्होंने कहे हैं, आधा अधूरा इस्तीफा है।
तो इसका क्या कयास लगाया जाए कि ये मान भी सकते हैं? आधा अधूरा का क्या मतलब हुआ? लिखित इस्तीफा, मौखिक इस्तीफा, आधा अधूरा इस्तीफा, तो तीन अलग अलग बातें होती हैं।
जब तक ये इनका कहना है कि जब तक वह राष्ट्रीय अध्यक्ष अजय सिंह को इस्तीफा नहीं सौंपते तब तक वह अपनी कोई बात नहीं करेंगे। साथ ही ये कह रहे हैं कि वह मित्रों की तरह पार्टी छोड़ रहे हैं, पार्टी छोड़ने के बाद किसी भी उनकी खिलाफत नहीं करेंगे, किसी तरह का विरोध नहीं करेंगे, ताकि आने वाले विषय में कहीं मिले तो शर्मसार ना होना पड़े।
जी जी जी। योगेंद्र, आपको क्या नजर आता है, जब साढ़े चार साल तक सत्ता में थे nishan singh, अग्रणीय भूमिका में थे, पार्टी के किसी भी कार्यक्रम में वो सबसे आगे रहते थे, अब पार्टी सत्ता से बाहर चली गई है और nishan singh अलविदा कहने के मूड में है, लगभग कह दिया है, मूड में क्या है, वो कह रहे हैं कि मैंने बोल दिया है, मौखिक रूप से इस्तीफा हो गया है, अजय चौटाला को मिलकर इस्तीफा दूंगा। तो आपको नहीं लगता कि ये कड़वा कड़वा थू थू और मीठा मीठा गप गप, जब तक सरकार में थे तो nishan singh बहुत अग्रणीय थे, अब जैसे ही सरकार से गए तो nishan singh अलग होने की बात कर रहे हैं।
जी नमस्कार। आ, बिल्कुल ठीक आपने पंडित जी कहा है, लेकिन आप देख रहे होंगे आप क्योंकि बहुत समय से राजनीति को कवर कर रहे हैं, ये मौसम वैज्ञानिक की तरह राजनेता काम करते हैं और nishan singh भी बहुत वरिष्ठ नेता हैं और मौसम वैज्ञानिक भी हैं।
जी।
वो एक दौर में आपको याद होगा पंडित जी, वो जो है इनेलो के वरिष्ठ नेताओं में उनकी गिनती थी, क्योंकि फतेहाबाद से टोहाना से वो आते हैं और बहुत ही करीबी लोगों में पूर्व मुख्यमंत्री ओम प्रकाश चौटाला जी और उनके परिवार के ये थे। अब क्योंकि आप जान रहे हैं कि आधी जजपा पहले बिखर चुकी है, पांच छह विधायक अलग पहले ही चार पांच अलग हो चल अलग राह पकड़ ली थी उन्होंने मंत्रिमंडल के गठन से पहले।
जी, जी,
तो nishan singh जी को भी अब लग रहा है कि जब यहाँ भगदड़ मच रही है और कुछ जगह पे आपने देखा होगा कि लोग विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं, काले झंडे दिखा रहे हैं, जननायक जनता पार्टी में उन्हें लगता है कि भविष्य बहुत ज्यादा सुरक्षित नहीं है।
जी, जी, जी। जी, जी,
और जहां तक ये पुराने राजनेता हैं, ये बहुत ही सोच समझ करके किसी पार्टी को बाय बाय करते हैं कि कल को उनके संबंध खराब ना हो। अभी आप वीरेंद्र सिंह जी का उदाहरण देख लीजिए कि वो कितने दशक के बाद जो है कांग्रेस को बाय बाय करते हैं और बड़ी सुखद निकासी होती है, एग्जिट होती है और दोबारा से सुखद वो अंदर चले जाते हैं और उसको घर वापसी बता रहे हैं।
जी, जी,
तो ये राजनीतिक माहौल है, आप समझ रहे हैं, लोकसभा मिशन 2024 है, तो नेताओं का भी ये वार्षिक उत्सव है, पांच पंचवर्षीय उत्सव है ये। तो इसमें आप देखेंगे इस तरह के घटनाक्रम, nishan singh जी कई चैनलों पर जो है उन्हें उन्होंने बात की है सुबह से लेके अब तक, लेकिन अभी वो क्या डिसाइड उन्होंने किया है और पार्टियां उनके बारे में क्या डिसाइड कर रही है, ये पत्ते कोई भी राजनेता एकदम आपको टीवी चैनल पे या किसी मीडिया में तो वो अभी बताएंगे नहीं लेकिन इतना जरूर है कि उनका वहां से उनकी सुखद एग्जिट हो चुकी है।
जी। जी जी जी। असीजा जी, अगर मैं आपसे पूछूं, क्योंकि बड़ा क्लैश था, देवेंद्र बबली और Nishan Singh एक ही हल्के से आते हैं, तो ये जजपा में थे, देवेंद्र बबली जजपा का टिकट ले आए, उसके बाद देवेंद्र बबली जीत भी गए, तो क्या लग रहा है कि देवेंद्र बबली, उनका कहना, कुछ समर्थक उनके आज ये भी कह रहे हैं कि देवेंद्र बबली लगातार बगावती तेवर दिखा रहे थे, उसके बाद भी जजपा में बने हुए थे, इससे Nishan Singh असहज थे, तो अब भी ऐसा लग रहा था कि देवेंद्र बबली ही उम्मीद उम्मीदवार हो सकते हैं, इसलिए Nishan Singh बड़े मुसीबत में थे कि क्या किया जाए, इसलिए उन्होंने पार्टी छोड़ना, अलविदा करना सही समझा।
जी बिल्कुल सही बात है। जजपा में रहते हुए देवेंद्र बबली ने जजपा के खिलाफ तेवर, उग्र तेवर रखे हुए थे, लेकिन साथ साथ सीएम मनोहर लाल खट्टर के वो खासम खास थे।
जी। जी।
ऐसा माना जा रहा था कि भाजपा में जाएंगे, ये भाजपा की तरफ से इनको टिकट मिलेगा, लेकिन पिछले दिनों जब तक सुभाष बराला राज्यसभा में गए और जजपा का जब विघटन हो गया सारा और सरकार से अलग होगी, उसके बाद समीकरण और बदल गए हैं।
जी। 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 हम्म।
अब ये कयास लगाया जा रहा है, कहीं कहीं तो ये कहा जा रहे हैं कि सुभाष बराला के कारण ही, उनके प्रयासों से ही, उनके एफर्ट से Nishan Singh ने यह सब कदम उठाया है, ताकि बबली को विरोध करके बबली को नया लड़वाकर उसकी जगह सुभाष Nishan Singh को आगे विधानसभा चुनाव लड़वाया जाए, ताकि उसके कांटा में निकल जाए।
जी। जी। नहीं नहीं, आप क्या कहना चाह रहे हैं कि Nishan Singh भाजपा, नहीं नहीं, आप क्या इशारा कर रहे हैं कि Nishan Singh भाजपा में जा सकते हैं?
Nishan Singh खुद भाजपा में जा सकते हैं, Nishan Singh खुद लड़ने के इच्छुक भी नहीं है, पिछली बार भी लड़ने के इच्छुक नहीं थे चुनाव।
जी। जी। योगेंद्र, ये कैसा कयास है, क्योंकि एक बार चर्चा ये कही जा रही है कि वो हुड्डा के संपर्क में है, कांग्रेस में जाने की तैयारी में है, उधर से असीजा जी एक ऐसे संकेत दे रहे हैं कि वो भाजपा में जा सकते हैं, तो भाजपा में तो देवेंद्र बबली ऑलरेडी मुख्यमंत्री के काफी नजदीकी माने जाते थे, पूर्व मुख्यमंत्री खट्टर के काफी नजदीकी थे वो।
देखिए पंडित जी, जो देवेंद्र बबली हैं वो मिनिस्टर रहे हैं और आज भी वो पूर्व मुख्यमंत्री मनोहर लाल जी के बहुत करीबी हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है।
जी। जी।
दूसरी चीज ये है कि देवेंद्र बबली वहां भाजपा के टिकट के सबसे प्रबल दावेदार हैं और यही कारण है कि मंत्री पद छोड़ दिया उन्होंने और वो अपने हल्के में जाकर के काम कर रहे हैं।
जी।
कहीं ना कहीं उनको भाजपा की ओर से इशारा है कि आप फील्ड में जाकर के काम करें, इलेक्शन आ गया।
जी।
पहले उन्हें लोकसभा में काम करना होगा, उसके बाद में विधानसभा की जिम्मेवारी मिलेगी। जहां तक Nishan Singh जी की बात है, साढ़े चार साल जैसा आप कह रहे हैं कड़वा कड़वा आप जो है थू थू कर रहे हैं और मीठा मीठा आप खा रहे हैं, तो वो कहीं ना कहीं साढ़े चार साल जब आप सत्ता में रह लेते हैं, उसके बाद में आप उस पार्टी को ऐसे मौसम में बाय बाय कर रहे हैं जहाँ पे आया राम गया राम की पॉलिटिक्स हो रही है।
जी जी जी। जी। जी।
लगातार लोग पॉलिटिक्स में पॉलिटिकल दलों को छोड़ रहे हैं और ज्वाइनिंग कर रहे हैं इधर उधर। तो ये अभी तक जो सूचनाएं हैं, जो पुष्टि है, जो पुख्ता जो भरोसेमंद सूत्र बता रहे हैं कि वो उनका कांग्रेस से ही संपर्क अभी है।
जी जी जी। जी जी जी।
असीजा जी, आपको भी लगता है कि ये जगह जगह विरोध होना भी Nishan Singh के मोहभंग का कारण बना है? क्योंकि जजपा के जहां भी जा रहे हैं, इवन की उप मुख्यमंत्री भी जहां जा रहे हैं उनको कोई काले झंडे दिखाए जा रहे हैं, विरोध प्रदर्शन हो रहा है, गांव में घुसने नहीं दिया जा रहा है। तो हिसार के गांवों की लगातार खबरें आ रही थी, तो ये भी एक कारण है Nishan Singh के जाने का।
बिल्कुल पंडित जी, बिल्कुल पंडित जी, हमारे यहाँ टोहाना क्षेत्र में जैसे सीएम आए थे पिछले दिनों रतिया में भी आए थे, टोहाना में आए थे, किसानों ने भी रोष प्रदर्शन किया और इसके अलावा टावर को हर गांव में, लगभग हर गांव में विरोध हो रहा है।
जी, जी जी।
तो जजपा का पहले से विरोध है। अब शायद Nishan Singh को यही लगा कि जजपा की नाव दलदल में जा चुकी है, जो पहले उतर जाए तो उसमें फायदा है, नहीं तो नाव ने डूबना है।
जी जी
शायद इसी बात को लेकर वो पहले ही छलांग लगा के नाव से, और धीरे धीरे इतना ही नहीं, हमारे यहाँ जजपा के महिला मोर्चे की राष्ट्रीय महासचिव रही हैं रेखा शाक्या, सचिव हैं ममता कटारिया, वो भी आज दोनों इस पार्टी से छोड़ अलविदा कह चुके।
जी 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 जी। उन्होंने भी आज ही इस्तीफा दिया है।
आज आज ही इस्तीफा दिया दोनों ने।
योगेंद्र, आपको क्या लग रहा है, क्या लग रहा है आपको Nishan Singh के जाने से, वो प्रदेश अध्यक्ष हैं, जजपा में भगदड़ बढ़ने की कितनी संभावना है अभी?
रेखा
देखिए, जननायक जनता पार्टी के जो चेहरे हैं, अब वो साढ़े चार साल जब तक सत्ता रही तब तक वो रहे, दुष्यंत के साथ थे।
जी।
लेकिन अब क्योंकि चुनावी माहौल है और भगदड़ मची हुई है, चेहरे जो असीजा जी ठीक कह रहे हैं, जो विरोध प्रदर्शन हो रहे हैं, टोहाना पंजाब से लगता हुआ एक सब डिवीजन है, कस्बा है, और किसान नेता वहाँ सक्रिय रहे हैं।
जी।
आपको याद होगा पंडित जी, आप तो क्योंकि ये सारी बेल्ट आपने अनुभव किया है, काम किया है प्रिंट और इलेक्ट्रॉनिक में भी, कि यहाँ के किसान नेता और यहाँ के तमाम तरह के जो सियासी संगठन हैं, बड़े एक्टिव पॉलिटिक्स उन्होंने की है।
जी।
एक टाइम में घासीराम नैन हुआ करते थे, तो यहाँ के बहुत सक्रिय और नेता और जवाब देने वाले लोग हैं।
जी जी जी।
तो ये पंजाब से लगते हुए इस कस्बे में कई तरह के विरोध प्रदर्शन और साढ़े चार साल आप जब सत्ता में रह लिए तो एंटी इनकम्बेंसी भी आपकी बन गई है।
जी जी।
यही कारण है कि जो है दुष्यंत चौटाला को कई जगह विरोध का सामना करना पड़ रहा है।
जी जी जी।
हालांकि Nishan Singh जो है वो कहीं मैं मुझे नहीं लगता कि बहुत ज्यादा कोई बहुत सक्रिय भूमिका में वो जजपा में थे या जजपा को बहुत ज्यादा कोई झटका वाली बात है, क्योंकि संगठन के संगठन के रूप में कोई बहुत ज्यादा मजबूत संगठन नहीं खड़ा हो पाया था।
जी।
और इसमें अगर वो जाते भी हैं तो अभी फिलहाल एक इलेक्शन मोड है, क्योंकि अभी कोई ऐसी सिचुएशन नहीं है, तो इलेक्शन को लेकर कोई कहीं भी जा सकता है।
जी। जी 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 जी। असीजा जी, आपको भी लग रहा है कि एक और भी इस्तीफे हो सकते हैं Nishan Singh के जाने के बाद?
बिल्कुल, एक जिला में फतेहाबाद शहर का भी एक नामी नेता का नाम लिया जा रहा है, अभी खुलकर तो नहीं कह रहे हैं, लेकिन कहा जा रहा है कि जजपा को अलविदा जल्दी कर सकते हैं।
जी। अभी तक तो सूत्रों से यही जानकारी मिल रही है कि Nishan Singh कांग्रेस में शामिल होंगे।
ऐसा कहा भी जा रहा है कि उनकी पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र हुड्डा व प्रदेश अध्यक्ष उदय भान से बात हो चुकी है, लेकिन वो अभी ये टालमटोल कर रहे हैं। वो उनका कहना यह है कि अगर मैं ही फैसला करके ऐलान कर दूंगा तो कार्यकर्ताओं का सम्मान नहीं रहेगा। कार्यकर्ताओं से बातचीत करने के बाद, उनसे विचार विमर्श करने के बाद, उनसे मंथन करने के बाद मैं अगले कदम का ऐलान करूंगा। हाँ, इतना तय है कि वो जज जजपा से किनारा कर चुके हैं, जज जजपा को अलविदा बोल चुके हैं।